हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Target Gurukul पर। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे लखनऊ यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम 2024 के बारे में। दरअसल ये वीडियो बनने वाली है कि आखिर आपको एंट्रेंस एग्जाम की जो प्रिपरेशन है वो कैसे करनी है। बहुत सारे बच्चे डाउट में होंगे कि अभी तक हमने अपने कोर्सेज के जो सिलेबस हैं वो हम आपके अपलोड कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर कोर्स वाइज, लेकिन प्रिपरेशन कैसे करनी है, क्योंकि यहाँ पर दो समस्याएं आती हैं, उन दो समस्याओं को मद्देनजर रखते हुए हम इस प्रिपरेशन को कैसे करना है ये बताने जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, कोई भी नोटिफिकेशन लखनऊ विश्वविद्यालय से संबंधित आपसे मिस नहीं हो सकेगी, ठीक है। और पूरी प्रिपरेशन आपको यहाँ पर कराई जाएगी, लेकिन करनी कैसे है, ठीक है। अभी आप इनिशियल स्टेज में हैं, आपने विचार किया है कि हमें लखनऊ विश्वविद्यालय में अपना प्रवेश लेना है, ठीक है। एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आपका यहाँ पर प्रवेश होगा, एंट्रेंस होगा, तो कैसे इसकी तैयारी करनी है। देखिए यहाँ पर दो तरह के लोग हैं, उनको हम दो कैटेगरी में बांटेंगे, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पर आपको प्रिपरेशन करनी है, एक सेकेंड, इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। जी हाँ, मान लीजिए कि आपको यहाँ पर प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो इस प्रिपरेशन के लिए दो तरह के यहाँ पर कैटेगरीज हम बांटेंगे। पहले है विद ट्वेल्थ और दूसरी है आफ्टर ट्वेल्थ, ठीक है। यहाँ पर जो स्टूडेंट प्रिपरेशन करने के लिए भी विचार कर रहा है वो अभी इस कैटेगरी में आ रहा है कि आप अभी अपने साथ ट्वेल्थ की भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, इंटरमीडिएट की तैयारी कर रहे हैं, उसी के हिसाब से आपने विचार किया है कि हमें एंट्रेंस में प्रवेश लेना है। तो ये जो दो चीजें क्लैश हो रही हैं एक ही समय पे, क्योंकि आपके पास आपको पता है कि समय ट्वेल्थ के लिए तो बचा ही नहीं है, ठीक है, और जब ट्वेल्थ पे पूरा टाइम लगा देंगे तो हम यहाँ पर सर एंट्रेंस की तैयारी कैसे कर पाएंगे। ये बहुत ही बड़ा और बहुत ही बहुत ही ज्यादा माइंड में स्टक करने वाला डाउट है बच्चों के, ठीक है। एंट्रेंस की तैयारी हमें कैसे करनी है विद ट्वेल्थ, और उसके बाद जब आपकी तैयारी हो जाएगी, मान लीजिए कि सिर्फ आपने ट्वेल्थ पे ही अपना फोकस कर लिया, तो उसके बाद आप ट्वेल्थ के बाद एंट्रेंस पे फोकस कैसे करेंगे, इस पर भी हम यहाँ पर बात करेंगे, और कैसे अभी शुरुआत करनी है वो भी जब जब आप अपने ट्वेल्थ की तैयारी भी कर रहे हैं उस पर ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए आपका ट्वेल्थ परस्यूइंग हो रहा है, अब आपके सामने समस्या है कि अगर आप ट्वेल्थ पे फोकस करेंगे तो स्वाभाविक है कि एंट्रेंस में वो प्रॉब्लम बाद में होगी, लेकिन अभी आपका जो मेन मोटिव है, ठीक है, वो ट्वेल्थ ही है, ठीक है। तो अभी आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, अभी आपको यहाँ पे ट्वेल्थ पे ही फोकस करना है, इंटरमीडिएट पे, क्योंकि ये बेस होता है हमारे पूरी एजुकेशन लाइफ का, ठीक है। तो आप ट्वेल्थ पे फोकस करिए, लेकिन आप कहेंगे सर अगर हमने ट्वेल्थ पे पूरी तरीके से फोकस किया तो हमारा एंट्रेंस कैसे निकलेगा। देखिए मैं आपको कुछ यहाँ पर बातें बता रहा हूँ जिनको ध्यान से समझने के बाद अभी निष्कर्ष निकालेंगे कि हाँ हमारी ट्वेल्थ के साथ एंट्रेंस की प्रिपरेशन चल सकती है, ठीक है।
आप कोई भी कोर्स कर रहे हो, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, आप कोई भी कोर्स कर रहे हो, मान लीजिए कि आप बीए करना चाहते हैं, ठीक है, एलयू से बीए करना चाहते हैं। इस बीए के लिए अगर आप सिलेबस पे नजर डालेंगे तो आपके सिलेबस में है यहाँ पर हिंदी, इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ठीक है, और सिविक्स। अब इन चीजों को ध्यान में, और बाकी यहाँ पर और भी सब्जेक्ट हैं, ठीक है, इकोनॉमिक्स और यहाँ पर जो आपका साइकोलॉजी है। आप इस सिलेबस को देखने के बाद कि ये तो आपका जो सिलेबस है वो एंट्रेंस का है, ट्वेल्थ आप पीसीबी से कर रहे हो, पीसीएम से कर रहे हो, आर्ट साइड से कर रहे हो, किसी भी कोर्स किसी भी साइड से कर रहे हो, इट डजेंट मैटर, ठीक है। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर आप ट्वेल्थ कर रहे हैं तो उसमें हिंदी और इंग्लिश जो जनरल सब्जेक्ट हैं आपकी वो तो इंक्लूड हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेथड पूछा जाता है, जिस मेथड पे आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो टेन प्लस टू लेवल रहता है, टेन प्लस टू लेवल का मेथड रहता है। यहाँ पर आप जो हिंदी इंग्लिश ट्वेल्थ में पढ़ रहे हो वही हिंदी इंग्लिश अगर देखा जाए तो ब्रॉडली आपकी यहाँ पर पूछी जा सकती है, ठीक है। मे बी कि वहां पे टेंथ भी इंक्लूड होगा, लेकिन अगर आप लिटरेचर का पोर्शन देखोगे हिंदी में तो वो टेंथ में और ट्वेल्थ में अगर वहां पे जो रच, जो रचनाकार है उनको हटा दें, बाकी जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज वगैरह बनते हैं वो सब सेम ही रहते हैं, ठीक है, उसमें कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि वो आपसे बस डिमांड करता है कि आपकी गद्य में कितनी नॉलेज है, पद्य में कितनी नॉलेज है, ठीक है। और व्याकरण जो है जनरली आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक ही लेवल की रहती है, थोड़ा बहुत चेंजेस होते हैं हालांकि, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए ये दो कॉमन सब्जेक्ट हैं, ठीक है, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं विद योर ट्वेल्थ, ठीक है। ये जो दो कॉमन सब्जेक्ट हैं ये आपके, इसको अच्छे से कर देता हूं, ये जो दो सब्जेक्ट हैं ये आपके ट्वेल्थ के साथ इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि आपको मौका मिला है कि एंट्रेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इन दोनों सब्जेक्ट्स को टारगेट करने का। मेरी बात समझ में आई है? यानी कि ट्वेल्थ आप पढ़ेंगे ट्वेल्थ लेवल का, लेकिन वो आपका कवर होता रहेगा हिंदी इंग्लिश जो है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करनी कि सर बाकी के सब्जेक्ट क्या करने हैं, तो अभी आपका ट्वेल्थ चल रहा है, आपको ट्वेल्थ से डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, इसके लिए काम करना है कि ये दो सब्जेक्ट तो आपके ट्वेल्थ की प्रिपरेशन के साथ यहाँ पर कवर अप हो ही रहे हैं, ठीक है। लेकिन अभी जो करना है, मान लीजिए कि आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हैं, तो आपका अगर बैकग्राउंड आर्ट रहा है तब तो बहुत बढ़िया बात है। तो जैसे इंटरसेक्टेबल जो आपके सब्जेक्ट हैं इन्हें आप चूज कर रहे हैं, फिर आप अदर सब्जेक्ट को चूज करेंगे, हिस्ट्री भी चूज कर लेंगे, ज्योग्राफी भी, सिविक्स भी, अगर आपका यहाँ पे बैकग्राउंड रहा है। अगर नहीं है, अगर आप साइंस साइड से हैं तो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर एक काम करना है कि आप कोई एक सब्जेक्ट टारगेट कर सकते हैं, कोई एक सब्जेक्ट, मतलब मान लीजिए कि आपको मैंने एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट हिस्ट्री दे दिया, अगर आप पीसीएम से हैं या पीसीबी से हैं, आप हिस्ट्री को टारगेट कीजिए, ठीक है, और वन आवर इसे दीजिए, वन आवर दीजिए। आप कहेंगे कि सर मुझे तो हिस्ट्री बिल्कुल नहीं आती, मैं करूंगा क्या?
कैसे तैयारी करूंगा हिस्ट्री की, मैंने कभी नहीं पढ़ी, हाँ पढ़ी थी लेकिन मेरे, मेरे पल्ले नहीं पड़ती है, तो इसकी तैयारी मैं कैसे कर सकता हूँ? इसका एक सबसे अच्छा सॉल्यूशन है कि आपको यहाँ पर जो स्टोरी वाइज लेक्चर्स मिलते हैं ना, यूट्यूब पे बहुत सारे पड़े होंगे स्टोरी वाइज लेक्चर्स, आप इनको देखिए, आप पहले स्टोरी को समझने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर आपके माइंड में एक स्टोरी क्रिएट होगी उस चीज से रिलेटेड तो आप उसका सॉल्यूशन यहाँ पर अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी चीज आई, अगर कोई भी क्वेश्चन एमसीक्यू पूछ लिया तो आप उसका सॉल्यूशन दे देंगे अगर आपके माइंड में स्टोरी चल रही है। अगर आपको नहीं भी आता होगा तो आप लोग ये सरमाइज या अनुमान लगा सकते हैं कि हाँ ये जो क्वेश्चन है शायद इस टॉपिक से रिलेट करता था हिस्ट्री के, ठीक है। तो स्वयं सो अगर देखा जाए तो ये तैयारी आपको करनी, एक सब्जेक्ट टारगेट करना। आप कहेंगे सर हिस्ट्री तो हम इसमें पढ़ लेंगे लेकिन ज्योग्राफी में कैसे हम स्टोरी पढ़ेंगे? देखिए कोई भी चीज होती है, आप टॉपिक उठाइए, आप ज्योग्राफी अगर लेना चाहते हैं, ज्योग्राफी को टारगेट करना चाहते हैं तो एक टॉपिक उठाइए, ठीक है। आपके फिजिकल ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी, आप कोई आपके सामने कुछ चीजें घटित होती है, जैसे मान लीजिए कि जो आपका ये भूकंप आया, ठीक है, तो भूकंप का एक टॉपिक उठाइए, आप ये जानने की कोशिश करिए, आपके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए, सॉरी ये गलत लिख गया है, आपके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए कि जो भूकंप है वो कैसे आता है, ठीक है। इसके ऊपर आपको काफी वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है, दस दस पंद्रह मिनट में आपको वीडियोस बताएंगे, तो एक आपके अंदर जो आपके माइंडसेट जो क्रिएट हो जाएगा उस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है, तो वो आपको अच्छा एक प्रकार से इन्हेंस करेगा, क्योंकि अगर उस पर बाई चांस कोई क्वेश्चन बनता है तो क्वेश्चन आपको समझ में आएगा कि हाँ ये भूकंप से रिलेटेड ही सब यहाँ पर है। तो चीजों को अभी अगर आप एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट उठाते हैं तो उसको समझने की कोशिश कीजिए, बाकी जब आप एमसीक्यूज करने बैठेंगे तो वो जो एमसीक्यूज है आप उससे अच्छी तरीके से रिलेट कर पाएंगे उस टॉपिक से। तो ये एक स्ट्रेटेजी अगर देखी जाए विद ट्वेल्थ है। अगर आप आर्ट्स के स्टूडेंट हैं तो कोई प्रॉब्लम होनी ही नहीं चाहिए। अगर आप पीसीबी या पीसीएम के हैं तो आपके लिए ये तरीका अच्छा रहेगा अभी के लिए मैं जो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और अभी मैं आगे बताऊंगा उसको भी इसके साथ रिलेट कर लेना है कि अगर आपको सारे सब्जेक्ट्स का नॉलेज है, मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आपको सारे सब्जेक्ट का नॉलेज है तो आपको यहाँ पर कुछ चीजें समझने की आवश्यकता है ही नहीं। बस आपको यहाँ पर सिंगल एक काम ये करना पड़ेगा कि आपको जो पी वाई क्यूज हैं, ठीक है, पी वाई क्यूज हैं या फिर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, या फिर आप कह लें कि उसी टॉपिक से रिलेटेड, मान लीजिए हिस्ट्री का है तो हिस्ट्री के टॉपिक से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं, ठीक है, आपको काफी सीरीजेज यहाँ पे वेबसाइट्स वगैरह पे मिल जाएंगी, आप सॉल्व करिए जितने ज्यादा से ज्यादा। इसमें आपको कितना आधा घंटा लगेगा, ठीक है, जो है थर्टी मिनट्स ही आप कवर करेंगे यहाँ पर, तो थर्टी मिनट्स आप अपने प्रैक्टिस को दीजिए, जितनी ज्यादा से ज्यादा हो सके आप प्रैक्टिस कीजिए अगर आपको सारे सब्जेक्टों का यहाँ पर सारे विषयों का नॉलेज है, ठीक है। ये तैयारी का एक स्ट्रेटेजी है, पहला कदम कि जब आप ट्वेल्थ के साथ तैयारी करें, इससे आपका ट्वेल्थ है वो भी इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है, उस पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, आप अपनी तैयारी करेंगे। इवन देन अगर देखा जाए तो आपका हिंदी इंग्लिश भी और स्ट्रांग होगा, क्योंकि अगर आप दो कॉन्सेप्ट को लेकर चलते हैं कि हिंदी इंग्लिश आपका इसमें भी सब्जेक्ट है ट्वेल्थ में भी, और एंट्रेंस में भी आपका सब्जेक्ट यहाँ पर हिंदी इंग्लिश कंक्लूड किया गया है, ठीक है। अब हम जब बात करते हैं कि आफ्टर ट्वेल्थ जब हमारी इंटर हो जाएगा हमारा इंटरमीडिएट, तब क्या करना होगा, तो उसके लिए आपको मैंने आपको बताया कि आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे अगर तो उतना ही बेहतर रहेगा। अगर आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं है, आप स्टोरी वाइज चीज़ों को समझ सकते हैं। यहाँ पर भी आपको दो तरीके के लोग मिलेंगे जिन्होंने पूरा फोकस ट्वेल्थ को किया होगा और सोच रहे होंगे कि भैया मेरे पास जो भी एक और दो महीने का समय बचेगा एंट्रेंस की तैयारी हम उसमें जाकर करेंगे, ठीक है, एक दो महीनों में, यानी कि जो एक दो महीने मंथ्स हैं उसमें तैयारी करेंगे। अभी हमने ट्वेल्थ पूरी तैयारी कर ली, उनका ट्वेल्थ बहुत अच्छा निकला है, उनको अच्छे रिजल्ट भी आ गया, अच्छा नंबर मिला है। लेकिन दूसरी तरफ ऐसे लोग हैं जिन्होंने ट्वेल्थ के साथ यहाँ पर एंट्रेंस की भी तैयारी करने स्टार्ट कर दिया है। अब वो अपने हिसाब से की है या जो मैं स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ उसके हिसाब से की है, उनके लिए उस समय अगर देखा जाए तो जो भी एक से दो महीने का समय बचा होगा, ठीक है, वो इसको यहाँ पर दे सकते हैं कि अगर उनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो यूट्यूब पे आप देखेंगे कि 10 से 15 मिनट की बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिल जाएंगी, आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर एक स्टोरी बनाएंगी माइंड में। अगर आपके माइंड में स्टोरी नहीं है उस टॉपिक से रिलेटेड तो आप कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर सॉर्ट आउट नहीं कर सकते। आपको यही नहीं पता है कि वो चीज ही क्या है, तो आप कैसे उसके लिए कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। तो कुछ नहीं होगा यहाँ पर शॉर्ट वीडियोस उसके उसके आ, क्या इवेंट रहे हैं, कैसे इवेंट इंसिडेंट्स हुए हैं वहां पे, एक स्टोरी अगर बन जाएगी आपके माइंड में तो अच्छा रहेगा। अगर आपने सिर्फ आ, इसी चक्कर में अपना पूरा ट्वेल्थ गवाया है कि हमें एंट्रेंस की तैयारी करनी है, ट्वेल्थ की तैयारी करनी है, अगर आप तैयारी कर चुके हैं, आपको लग रहा है, तो सिर्फ आपको काम करना है। मैं आपको बोल रहा हूं एमसीक्यूज, जितने ज्यादा एमसीक्यूज हैं आप सॉल्व कीजिए, ठीक है। जितनी ज्यादा आप यहां पर प्रैक्टिस करेंगे, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम डिमांड क्या करता है, देखिए एंट्रेंस एग्जाम डिमांड क्या करता है, एंट्रेंस एग्जाम की डिमांड है कि जो क्वेश्चन आपको दिया गया है वो एमसीक्यू में यहाँ पर आपको सॉल्व करना है, ठीक है, या और प्लस आपके लिए बेनिफिट रहता है कि आपका कोई भी यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, और जब निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको आप एकदम फ्री हैं, ठीक है, आप फ्री हैं इस जगह अपने क्वेश्चन को अच्छी तरीके से सॉल्व, कोई प्रेशर नहीं है आपके ऊपर इस निगेटिव मार्किंग को लेकर के। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, और कुछ भी यहाँ पर रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ टेन प्लस टू, ये भी दिमाग से अगर आपको भी ये थोड़ा कठिन लग रहा हो तो आप हटा दीजिए। कुल मिला के समझिए कि जो जिस प्रकार के एमसीक्यूज आप अपने ट्वेल्थ क्लास में देख रहे हैं ना, जिस प्रकार के जो एमसीक्यूज हैं ट्वेल्थ में देख रहे हैं, उसी प्रकार के एमसीक्यूज जो हैं आपके यहां पर आएंगे एंट्रेंस में। तो एक चीज क्लियर हो गई, कुछ भी यहां पर हार्ड नहीं होने वाला, एंट्रेंस कठिन नहीं है। अगर आपको हर विषय का नॉलेज है, हर विषय के बारे में पता है कि वो विषय किस घटनाओं से रिलेट करता है, क्या-क्या इंसिडेंट्स हैं, क्या-क्या इवेंट्स हैं वहां पे हुए हैं। अगर आपको अच्छे एक माइंडसेट क्रिएट, एक स्टोरी क्रिएट है, तो आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, भले ही आपने उस क्वेश्चन के विषय में उस क्वेश्चन को याद ना किया हो, किसी भी प्रकार का आपको पता ना हो कि कौन सी घटना किस सन में हुई, लेकिन अगर उस इंसिडेंट से रिलेटेड आपका क्लियर है और आपने एक बार रिवीजन एमसीक्यूज के थ्रू कर लिया है, तो सब कुछ आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। बस एंट्रेंस यही दिमाग करता है, कोई भी एंट्रेंस हो, एंट्रेंस यही दिमाग करता है कि जो आपने अपने पास्ट में पढ़ा हुआ है, ठीक है, वो पढ़ा हुआ है, उसका नॉलेज आपको यहाँ पर पूरा जाकर के कॉपी पेस्ट करना होता है एक प्रकार से। वो जानना चाहता है कि आपने पढ़ा क्या, ठीक है। एलयू की जो डिमांड है या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी की हम डिमांड यहाँ पर कह सकते हैं। एक सेकंड जरा मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं ताकि चीजें और अच्छे से यहाँ पर आपकी क्लियर हो जाए। तो अब हम यहाँ पर थोड़ी सी साइकोलॉजिकली बातें करेंगे, आपको थोड़ा आसान लगेगा, लेकिन ये चीज अगर आपने इसको प्रैक्टिस में नहीं लाए, अगर आपने इसको समझने की कोशिश नहीं की, एंट्रेंस एग्जाम आप कोई भी हो यहाँ पर क्लियर नहीं कर सकते। जो स्ट्रेटेजी, एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी है एंट्रेंस एग्जाम की, वो मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो सबसे पहली चीज है जिसको आपको समझना है वो है डिमांड, ठीक है, कि यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी आपसे यहाँ पर क्या डिमांड कर रही है, ठीक है। अगर आप इस बात को समझ गए, वो डिमांड क्या कर रही है, डिमांड का मतलब है कि आपसे किस तरीके का यहाँ पर नॉलेज चाह रही है। उसने अपने पूरे सिलेबस को मेंशन करने के बाद ब्रैकेट में साफ-साफ लिखा हुआ है टेन प्लस टू, यानी कि वो आपसे उस नॉलेज के लिए यहाँ पर डिमांड कर रही है जो आप पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। टेंथ से लेकर के ट्वेल्थ लेवल का जो रहता है, और इसमें भी मैं आपको क्लियर कर देता हूं, जो 70% रहता है, जो आपको 70% रहता है वो ट्वेल्थ का ही रहता है, 70% ट्वेल्थ का रहता है, और बाकी 30% आपका जो है वो आपके टेंथ से आता है, ठीक है, और आपकी इलेवेंथ से आता है। ये चीज क्लियर हो गई आपको? बिल्कुल सर क्लियर हो गई है कि अब ये हर जो मैं आपको मेथड्स बता, जो आपको स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, आप अप्लाई कर सकते हैं, आप किसी भी कोर्स से हो, ठीक है। और उसके साथ कैसे रिलेट करना है, अगर आपका कोर्स कॉमर्स रहा है या फिर कॉमर्स से करना चाहते हैं या फिर साइंस से करना चाहते हैं, तो आप अच्छे से रिलेट कर सकते हैं। हालांकि मैं एक एग्जांपल यहाँ पर बीए का दे रहा हूँ, ठीक है। ये चीजें क्लियर हुई हैं। डिमांड ऑफ यूनिवर्सिटी अगर आप समझ गए, हर एक पॉइंट को जो वहां पे ब्राउचर में पूरी तरीके से यहाँ पर मेंशन किया गया, अगर आपने उसको फॉलो किया, ठीक है, यूनिवर्सिटी क्या डिमांड कर रही है वो आपको जो उसका वाउचर मिलेगा उस पर समझ में आएगा कि वो डिमांड क्या कर रही है। तो डिमांड टेन प्लस टू की कर रही है, ठीक है। अब आपको अब इससे एक चीज क्या निकल कर आती है कि बच्चे ये दिमाग ना लगा पाए टेन प्लस टू के माध्यम से निकल कर आ रही है, ये दिमाग मत लगा पाइए आप ज्यादा ओवर, जो कहते हैं ना ओवर माइंड आपका बहुत चल रहा है, कि ऐसा ना हो कि क्वेश्चन कहीं हार्ड लेवल का आ जाए, ऐसा ना हो क्वेश्चन कहीं यूपीएससी लेवल का आ जाए। क्यों भाई, क्यों आएगा, जब आपने ये यूनिवर्सिटी बहुत अच्छे से जानता है कि अभी आपने ट्वेल्थ से ऊपर पढ़ाई नहीं की है। जब आपने ट्वेल्थ से ऊपर पढ़ाई नहीं तो आपसे क्यों ही पूछेगा क्वेश्चन, ठीक है। वो जानना चाहता है और साफ-साफ मेंशन करता है सिलेबस के बाद में कि वो आपसे किस लेवल का पूछेगा, टेन प्लस टू, ठीक है। कोई भी यहाँ पर एमसीक्यूज ऐसे नहीं होंगे जो आपके बहुत हार्ड हो, बहुत टफ हो, एकदम सिंपल, जो आपको पूरे ट्वेल्थ की अगर आप एनसीईआरटीज पढ़ लेते हैं, ठीक है, रामबाण है एनसीईआरटीज, ठीक है, कोई भी एंट्रेंस हो अगर देखा जाए, सीयूईटी हो, चाहे गोरखपुर हो, चाहे लखनऊ हो, या कोई भी महात्मा गांधी का विश्वविद्यालय, एनसीईआरटी का रोल जितना पूरा पेपर बनता है समझ लीजिए एनसीईआरटी पे बेस्ड बनता है। एनसीईआरटी से क्वेश्चंस कैसे निकाले जाते हैं इसके लिए एक अलग स्ट्रेटेजी है, मैं आपको वो वीडियो बताऊंगा, बना के बताऊंगा कि कैसे क्या करना जाता है। सिर्फ उसकी line to line head underline कर लेने से आपका यहाँ पर इंटेंस नहीं निकलने वाला। एनसीईआरटी को पढ़ने के तरीके होते हैं, वो मैं बहुत ही जल्द आपको यहाँ पर एक वीडियो बनाकर बताऊंगा, ठीक है। तो पहली चीज समझना है कि डिमांड फॉर यूनिवर्सिटी क्या है, और उसके बाद वो जो माइंडसेट है कि हार्ड क्वेश्चन आएंगे निकाल देना है, क्योंकि डिमांड फॉर यूनिवर्सिटी में ही क्लियर कर रहा है कि आपको टेन प्लस टू का मेथड पे आपको एग्जाम देना है। एनसीईआरटी आपका यहाँ पर रामबाण हो गया, ये चीज मैंने बहुत अच्छे से आपकी क्लियर कर दी है। जी हाँ सर, अब हम बात कर लेते हैं एक अगले टॉपिक पे कि क्या हमें इस डिमांड ऑफ यूनिवर्सिटी को फुलफिल करने के लिए करना चाहिए, ठीक है। डिमांड जो कर रहा है यूनिवर्सिटी उसको को, उसको हम कैसे फुलफिल कर सकते हैं, कैसे पूरा कर सकते हैं इसकी डिमांड को। तो इसकी डिमांड को यूनिवर्सिटी ही कहती है, यूनिवर्सिटी ही बताती है कि वो डिमांड क्या कर रही है, यूनिवर्सिटी उसका सॉल्यूशन भी देती है। अगर आप चीजों को समझ रहे हैं तो हर एक कोई भी आप एग्जाम देने जा रहे हो सबका एक क्राइटेरिया रहता है कि वही डिमांड करेगी, वही सॉल्यूशन बताएगी, बस आपको उसके नक्शे कदम पे चलना पड़ेगा। और वो नक्शे कदम किस चीज को डिसाइड करता है, वो डिसाइड करता है सिलेबस। यानी यूनिवर्सिटी की डिमांड किस पे आधारित है, वो है सिलेबस पे कि सिलेबस क्या है। अगर आपने सिलेबस पढ़ लिया तो यकीन मानिए कि आपका जो 80% आप एग्जाम दे रहे हैं यहीं पे, अगर आपने सिलेबस को अच्छे तरीके से समझ लिया, बस 20% जो एफर्ट्स होता है वो आपका इस सिलेबस को इनहेंस करने में, इसका नॉलेज लेने में जाता है। ये चीज समझ में आई? यानी कि इसका कहेंगे सर ये तो बहुत ही बेसिक चीज बता रहे हो आप। बेसिक चीज नहीं, बच्चे यही गलती करते हैं। मैंने अभी क्या बोला कि आपको बस टॉपिक दे दिया कि भैया हिस्ट्री से क्वेश्चन आएंगे, अब आप दिमाग लगाकर बैठ गए कि हिस्ट्री से हिस्ट्री तो जितनी हिस्ट्री आपको क्वेश्चन बन रहे हैं यूपीएससी लेवल के, एसएससी लेवल के, आपने सब पढ़ लिए। नहीं पढ़ना है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। तो हर चीज की एक फिनिशिंग होती है, ठीक है। आप एक मार्केट में जाते हो, ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, बहुत ही सुंदर एग्जाम्पल, ठीक है।
अगर आप इसे रिलेट कर पाएंगे बहुत अच्छे से, आपके पास कोई प्रोडक्ट है, ठीक, आप कोई प्रोडक्ट सॉरी आप कोई प्रोडक्ट यहाँ पर खरीदना चाहते हो, कोई भी प्रोडक्ट ले लो, ठीक है, आप उसको एक बार जाकर के मार्केट में चेक करते हो, ठीक है, ऑफलाइन मार्केट में, और दूसरी बात आप जाकर के उसे ऑनलाइन चेक करते हो या परचेज करते हो, तो आप इसमें डिफरेंट डिफरेंस यहाँ पर पाएंगे कि मार्केट से खरीदे गए प्रोडक्ट जो आपने खरीदा है उसमें फिनिशिंग है, आपने जाकर के वहां पर रिव्यू लिया है अच्छे से उसका, ठीक है, लेकिन जो ऑनलाइन आपने चीज खरीदी है उसमें यहाँ पर उतनी फिनिशिंग नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो आपको थोड़ा सा हो सकता है कि market in comparison to market आपको थोड़ा सा लो प्राइस में मिल गया हो, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसी तरीके का प्रोडक्ट है, यहाँ पर सिलेबस जो है एक प्रोडक्ट के रूप में काम कर रहा है, आपको सिलेबस दे दिया गया है, ठीक है, आपने ऊपर से देख लिया कि हिंदी है इंग्लिश है, तो ऐसा ऊपर से देखने हैं और उसके आधार पर तैयारी करना, इसका मतलब है कि आपने यहाँ पर ऑनलाइन परचेजिंग स्टार्ट की है। और अगर आपने उस सिलेबस की गहराई में गए, यानी कि आपने हिंदी देखी और प्लस यूनिवर्सिटी की डिमांड देखी कि यूनिवर्सिटी किस चीज की डिमांड कर रहा है, तो यकीन मानिए कि जो डिमांड आपने पकड़ ली, यानी कि जो डिमांड है वो टेन प्लस टू की है, आप समझ जाइए कि आपने बहुत अच्छे पे यहाँ पर एक प्रकार से जा करके उसकी जांच पड़ताल करके उस प्रोडक्ट के विषय में जानकारी की है, यानी सिलेबस को अच्छे से पढ़ा है। ये एक स्ट्रेटेजी, आप सिलेबस को पढ़िए कि सिलेबस में क्या है और किस लेवल का है, ये इंपॉर्टेंट है। यानी कि अगर मैं एक कम शब्दों में इस चीज को डिक्लेयर करना चाहूं तो वो ये है कि जो सिलेबस यूनिवर्सिटी की तरफ से दिया गया है उसमें क्या पढ़ना है उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या नहीं पढ़ना है। अरे भाई, जो आपके एंट्रेंस एग्जाम का है ही नहीं, जो आपके लेवल का है ही नहीं, वो आपसे पूछेगा ही क्यों, और जब पूछेगा ही क्यों तो आपको पढ़ना ही क्यों है। ये जो बच्चों में एक माइंडसेट बन चुका है कि अगर उसने हिस्ट्री दे दिया, सर बहुत सारे ऐसे डाउट्स आए थे पिछली बार, मैं आपको यहां पर क्लियर कर रहा हूं फिर से, एक सेकेंड, बहुत सारे ऐसे डाउट आए थे कि सर ये बता दीजिए कि उसने तो बोल दिया है यूनिवर्सिटी ने कि हिंदी आएगी, ठीक है, उसने बोल दिया है कि इंग्लिश आएगी, उसने बोल और वो भी जनरल मान लीजिए, ठीक है जनरल, और उसने बोल दिया है कि यहाँ पर हिस्ट्री आएगी, उसने बोल दिया है कि ज्योग्राफी आएगी। सर हिस्ट्री तो बहुत ही ज्यादा वास्ट होती है, हिस्ट्री तो ज्योग्राफी बहुत ज्यादा वास्ट है, इंग्लिश में हिंदी से भी कहाँ से कहाँ क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश से भी कहाँ से कहाँ क्वेश्चन आएंगे, तो हम इसको कैसे कवर अप कर पाएंगे? उसका एक ही रीजन है कि किस लेवल का है। ये भी तो देखो टेन प्लस टू बोल रहा है, तो ये फाइंड आउट हो गया, बस यही करना है। सिलेबस अगर आपने नहीं समझा, अगर आपने सिलेबस को पूरी तरीके से इग्नोर किया तो एंट्रेंस एग्जाम आपको इग्नोर कर देगा।
ठीक है, जो मेन टर्निंग पॉइंट है वो आपका सिलेबस है। मैं फिर कह रहा हूं सिलेबस कैसे पढ़ना है ये भी वीडियो बना दूंगा, कैसे समझना है उस चीज को, ठीक है। ये हालांकि टेन प्लस टू मेथड पे ये ध्यान रखना है, ये तरीके होते हैं आपको एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी अगर आपको स्टार्ट करनी है तो मेन जो टर्निंग पॉइंट रहा वो सिलेबस रहा, और कैसे स्टार्ट करनी है अभी के लिए बस अगर आपको सब कुछ नॉलेज है, कुछ मैं आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट्स नहीं बताऊंगा कि आपको यहाँ पर फिर भी उस टॉपिक को गहराई से पढ़ना है कि ऐसा होना हो ये भी छूट जाए, कि ऐसा बनाओ ये भी छूट जाए। बस आपको सिंपली एक काम करना है, जितनी ज्यादा आप यहाँ पर एमसीक्यू सॉल्व करेंगे उस टॉपिक से रिलेटेड, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, जितनी ज्यादा आप यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। तो ये एंट्रेंस एग्जाम की एक तैयारी होती है। आप, हम लखनऊ यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहे हैं, ये हर जगह आप अप्लाई कर सकते हैं, सीयूईटी हो, गोरखपुर हो, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ हो, या फिर ये जो बाद वाली सिलेबस वाली स्ट्रेटेजी बताई है, ये हर एक एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि आपको किस बस डिमांड समझनी है, डिमांड क्या कर रहा है, किस लेवल की डिमांड कर रहा है और सिलेबस क्या है। अगर आपने ये कर लिया ना तो यकीन मानिए कि आप एकदम फाइनली उस स्टेज पे पहुंचे हैं कि आपने अपना 80% दे दिया है उस एग्जाम के लिए जिसकी आप तैयारी करना चाह रहे हैं। अब आपको बस 20% एफर्ट्स उसको फिनिशिंग देने के लिए लानी है, और वो फिनिशिंग कैसे लाएंगे आप, वो 20% की फिनिशिंग कैसे लाएंगे? 80% तो प्रोडक्ट आपने रेडी कर लिया, लेकिन उसको फिनिशिंग देने का काम है 20% होती, तभी वो चीजें आपके लिए अच्छे से वर्क करेंगी। मेरी बात समझ में आई है? आई होप कि वीडियो अच्छी लगी है, क्लास अच्छी लगी है। अगर कुछ समझ में आया है, कुछ आपने नॉलेज लिया है, ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर नहीं लगा है आपको कि आपका मैंने सिर्फ टाइम ही वेस्ट किया है, यू कैन अनलाइक ऑल्सो, ठीक है, यहाँ पे कोई नहीं है, बट कोई भी यहाँ पर मेरी तरफ से प्रेशर नहीं है कि आप लाइक ही करो। क्यों लाइक करोगे भाई, जब वीडियो नहीं पसंद में आई है आपको तो लाइक ही क्यों करोगे, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शंस भी तो दो यूट्यूब दे रहा है कि आप लाइक करो चाहे अनलाइक करो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अगर नहीं अच्छी लगी आप लोग अनलाइक कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बट वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ताकि मैं भी देखूं कि आपका रिस्पॉन्स यहाँ पर कैसा रहता है। फिलहाल आज के लिए इतना ही रहा है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपकी डिमांड पे आप किसी भी विश्वविद्यालय की एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, बस इतना ध्यान रखिएगा कि Target Gurukul आप सभी लोगों के साथ है, ठीक है। आप लखनऊ विश्वविद्यालय की एक बात और मैं बताना चाहता हूँ, लखनऊ विश्वविद्यालय के लिए जितने भी एंट्रेंस एग्जाम है, ठीक है, किसी भी कोर्स के हो, आपको पूरी प्रिपरेशन मिलेगी। अगर आप सीयूईटी करना चाहते हो, किसी भी कोर्स की आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है, वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा। बस सिंपली आपको एक काम करना पड़ेगा, वो मैं यहाँ पर करते कर देता हूं कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो Target Gurukul Mobile App को जरूर डाउनलोड कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें, आप एमसीक्यूज भी पाएंगे, आप प्रीवियस क्वेश्चन पेपर भी पाएंगे, आप गाइडेंस भी पाएंगे, आपको कोर्सेज मिल जाएंगे आपसे आपके कोर्स से रिलेटेड, ठीक है। यहाँ पे बैचेस मिल जाएंगे जो चलेंगे, जो आपको एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कराएंगे। क्योंकि ये तो एक यूट्यूब वीडियो थी और यूट्यूब वीडियो में मैंने आपको क्या इस वीडियो के थ्रू आपको संदेश दिया है ये आप समझ पा रहे होंगे, तो आप अपना अंदाजा लगा सकते हैं कि जो आपका यहाँ पर Target Gurukul मोबाइल होगा, मोबाइल ऐप होगा, वहां पर आपको क्या नॉलेज मिलने वाला है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही फ्रेंड्स, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द आपकी डिमांड पे। कोई भी डाउट हो, किसी प्रकार की क्वेरी हो, आप लोग कमेंट करके जरूर पूछेगा। फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।